हेलो स्टुडेंस तमानकु बहुत बहुत स्वागत इंटीएशन नुआ वीडियो रे तो देखो आमें इंटीएशन अब सम्मोर ट्रिगनोमेट्रिक फंक्शन सेट अपिक आमें लास्ट इंडेफिनेट इंटीएशन चेप्टर आमें पडूतिले तो चालो आजी पूनी कणा सिखे भी तमाकु आगोट टाइबर इंटीएशन सिखे भी जोटा कि आमें कणा ट्रिगनोमेट्रि फर्मूलारों हेलप्रे करी पारीबा तो देखा मुँ एठी तार जेनराल फॉर्म लेखी चीछी से टाइबर तो देखा dx by a sin2x plus b और dx by a cos2x plus b और dx by a sin2x plus b cos2x फर गोटेवडे क्वेस्चन रे एठी x जागरे थीटा भी थाए तो थीटा थीले भी कनफ्यूज करीबानी जो टेकनिक मुँ तमाकु सिखे भी सेई टेकनिक तमें सेठी यूज करीबा तो टेकनिक कन देखा एठी आमें कन करीबा एभीत्र जेकन सी भी टाइब थाउ तमें चेश्टा कन करीबा डिनोमिनेटर रे कन कोईची देखा ध्यान देखी सुना डिनोमिनेटर रे कन आनिवापाइँ चेश्टा करीबा 10 square x कोण आणिवापाई चेश्टा करीबा 10 square x आओ numerator रे कोण आणिवापाई चेश्टा करीबा 6 square x तम्हें कहीब सार एमिती काहीं की करीबा Because आमें जानीचु derivative of 10x is 6 square x derivative of 10x is 6 square x जोदी आमें denominator रे 10 आशी जीबा ताहले आमें 10 कुटी नहीं गले आओ उपरे जोदी 6 square अची ताहले 10 कुटी नहीं जीवाले सोफ्टीशन यूज कले कणा होबस सिंप्लिफाई जीबा आओ आमें इजीली इंटीग्रेट करीबा तो चालो मुँ तम्हें को गोटे एक्जाम्पुल कोईची जो एक्जाम्पुल तम्हें जानी जीबा आमें ताहको केमी ती होज करीबा देखा मुटे क्वेस्चन लेखो जीएटी क्वेस्चन हला dx by बहुती जी क्वेस्चन देखा dx by देला आमरो 3 sin square x 3 sin square x plus 2 cos square x 2 cos square x ठीक अची देखा a sin square x plus b cos square x गोटे उटे क्वेस्चन रे एमिती भी थाए एठी उटे उटे plus cb लेखाई दे तो cb उओरीढवा दरकानी सेई सेम टेक्निक रही ही है भब एक्जाम्पुल देखीले तम्हें जानी जीबा जो दी कॉंस्टांथीले कणो करीबा तो देखा एक क्वेस्चन करीबा तमु कणो कहिली तमो कु जे डिनोमिनेट्टर रे कणो आनिवा पाइँ चेस्टा करीबा 10 कणो 10 आनिवा तो 10 पाइँ कणो करीबा देखा एठी देखा गोट्टे आगुरु कणो अची sin अची sin अची ना 10 स्क्वेर डिभाइडेड बाइ को स्क्वेर हाब तो सेथी पाया में कणो करीबा एठी गोट्टे कणो करीबा को स्क्वेर डिभाइड करदबा मुँ गोट्टे कणो करीबी देखा टोट्टाल रे डिनोमिनेट्टर जो आची सेठी गोटे मुँँ कणा करूची cos square x divide कर देली तो जदी गोटे cos square x divide करी भी ताले मते cos square x कुणी कणा करी भाइकु पड़ीब multiply करी भाइकु पड़ीब ठीक, तो मुँँ कणा कही तिली आमें denominator रे 10 square आनिवा पाइँ चेस्टा करी भा आउ निउमेरेटर रे कणा आनिवा पाइँ चेस्टा करी भा sex square x तो देखो आमें बे एटी देखो याकु जदी मुँ simplify करी भी एए denominator कु ध्यान देकी देखो numerator परे लेखी भा एटी देखो sin square divided by cos square हभा तो ये केते ही जी भा 3 कणा हभा 10 square x पूनी देखो 2 cos square x by cos square x कोले कणा हभा only 2 हभा तो देखो आमोर डिनोमेनेटर रे कणा आशिए ला 10 square बट एठी देखो डिनोमेनेटर रे आगोटे एक्स्ट्रा की ओछी cos square आमोकु निमेरेटर रे कणा दरकार थिला sex square तो देखो एठा cos square ओछी माने that means 1 by cos square ना उपर की ओछी उपर केही नाई means 1 ओछी तो 1 by cos square means 1 by cos square theta that is nothing but sex square theta so 1 by cos square ताहले मुँ याकु कणा करी भी जो एक्स्ट्रा cos square ओछी ताकु मुँ उपर कु नहीं की केते लिखी देभी sex square x भुजी हेला ना नाई because 1 by cos square theta is sex square theta so sex square x dx एबे देखो एबे कणा हला ताहले आमारो डिनोमेनेटर तेन आसी गला आउपर कणा ची sex square होची एबे ताहले आमे कणा यूज करी बा substitution यूज करी बा तो substitution केमती यूज करी बा let काहर derivative आमे sex square जानी चू 10 दो derivative भेला sex square तो let कणा करी बा ताहले 10x इकल टू केते नहीं जीबा t so what is the derivative of 10x 10x हीच आवार sex square x so sex square x इकल टू आमको केते मिलीब dt by dx so this implies I can write sex square x dx equal to केते dt बुझे हेला then एबे कणा करी बा देखा sex square x dx is equal to dt ही गोला एबे ताहले next हेला आमरो एई intuition केते ही जीब sex square x dx प्लेसरे मू लेखी देभी dt then 10 कुमू कणा नहीं थिली t ताहले केते लेखी बी आको 3t square plus 2 हाला एबे देखा एई टाइबरो nds न आमें बहुत करी शारी चो एबे देखा t square पाखरे गोटे कणा लाई ची 3 ताहले आमें कणा करी बा 3 को common नहीं चीबा कोठी सीखी तेले chapter number 9d तो ताहले 3 common नहीं बा 3 common नहीं कणा रही बाई ये 1 by 3 एटा केते रही बा dt divided by t square प्लस केते रही बा 2 by 3 बोजे होची next एबे देखा एटा को फर्मूलारे आमरा आशीला आमें फर्मूला पड़ी चो dx by x square प्लस a square जार फर्मूला थिला 1 by a 10 inverse x by a plus c ठीक से ही फर्मूला यूज करी बाई देखा एठी तो x square आची 2 by 3 कुमू कोण लेखी पारी बी 2 by 3 रो रूट रो square बिकाज ताको s square फर्मूला यूज पाई से थी पाई ये मिती कली next एबे देखा this is 1 by 3 रो हिला देन फर्मूला कोण 1 by a a means that is 2 by 3 that is root 2 root over of 2 by 3 that means root 2 by root 3 लेखी पारी बिताको then 10 inverse x by a x place रे कियो ची t आउ a आमरो किये root 2 divided by root 3 एठी की कण हब plus c एठी देखा गोटे root 3 ची एठी गोटे 3 ची तो गोटे root केंसेल कर दी पारी बा तो ताहले ये केते रही जी बा 1 by root 3 into root 2 what is root 3 into root 2 that is nothing but root 6 ताहको लेखी पारी भी 1 by root 6 then 10 inverse एबे देखा याको आमें उपर कुने ले केते आसी बाई है root 3 into t divided by root 2 plus केते c एठी रभेलू केते देखा what is our t t is our 10x so finally our answer is 1 by root 6 10 inverse root 3 10x divided by root 2 plus केते c so this is the required solution भूजियेला ताहले हीटा आमार कुई टाइप थीला a sin square x plus b cos square x देखा जोदी याको जोदी चाहूँ जो तमें note down कर दिया देखा जोदी आमार क्वेस्चेन m इती थान्ता suppose question m इती थान्ता ताहाले आमें कणा करी थान्ते देखा एई question भी जोदी थीब ताहाले भी आमें इजिली करी पारीबा देखा किछी confused करीबा दरकाने पूरा same technique ही यूज करीबा तो तमकु कणा करीबा थी मने कणा रोखीबा थी एई टाइप देखीलो माने किछी भाविबा दरकाने first step कणा करीबा गोटे cos square divide कर दबा गोटे cos square multiply कर दबा से इटाहला first step जे मिति आमें इवे कर थी ले ठीक होची तो चाला देखा मुँ गोटे cos square divide की करी की गोटे cos square multiply करी की कणा होची देखोची देखा आमें जदी गोटे cos square divide कर दबा ताहले कणा होबा देखा कणा आणिवा पाइँ चाहूचू 10 10 square that means आमको सेथी पाइँ कणा divide करी आको पडिवा cos square divide करी आको पडिवा देखा कणा होबा भे 3 sin square x plus 2 divided by मुँ कणा कली cos square x कली तो जदी मुँ cos square x divide करी भी ताहले cos square x पूनी कणा करी भी multiply भूजी एला next एबे देखा एबे कणा होब देखा dx 3 this is sin square by cos square so ये केते ही जवा 3 10 square बट एठी टिक के धियान दिवा सेठी आमारा 2 cos square थिला सेठी पाइँ cos square cos square कोटी जएथिला बट एठी आओ cos square कोटी बनी केते रही बट 2 by cos square x that means I can write 2 by cos square x को मों M इती लेखी पारी बी ना केते लेखी पारी बी 2 6 square x ठीक आओ जो एक्स्ट्रा जे cos square थिला ताको आमे कणा करी थिले 1 by cos square ताको आमे निमेरेटर को नहीं की केते लेखी दिले 6 square x तो ताहले याको केते लेखी बार next 6 square x ताहले देखा एबे आमे डिनमेरेटर रे खाली कोणा आणिवा पाई चेस्टा करू थिले 10 square बट एठी कोणा हीची हो 10 square आशीची ठीको था बट ता सांगरे आगोटे कोणा आशीची 6 square बट आमको दरकार कोणा डिनमेरेटर रे only 10 square दरकार ठीको ची ताहले केमिती करीबा देखा 6 square theta मने तमे कोणा जानी चो 1 plus 10 square theta तो आमे कोणा करीबा याको टोटाल को दिनमेरेटर को 10 बनेवा ची तो एए 6 square x प्लेस रे कोणा यूज़ करदावा फर्मूला 1 plus 10 square x चालो यूज़ करीबा एवे देखीबा कोणा हब आवे ये रही गला 6 square x dx एवे देखा दिस इस 3 10 square x 3 10 square x प्लस 2 इन्टू फाटी 6 square x रो आमारा फर्मूला कोणा 1 plus 10 square x भुजी येला ठीको ची तो देखा याको जोदी bracket open करदावा तो ये आमारा आशीबा एठी उपरे रहीला 6 square x dx तापर याको ब्रेकेट open कले दिस इस देखा 3 10 square x से पूनी 2 10 square x देट मिन्स 5 10 square x अब प्लस केते हबा पूनी प्लस 2 एठी उडे 2 रहीबा एवे देखा ताले देखा दिनमेंटरे पूनी कणा हला 10 80 गला दिनमेंटरे कणा हला 10 80 गला एवे पूनी कणा करीबा 10 x को t ने इजबा बुझे वुची पूनी जेमिती कर थीले आमे से प्रिभियोस क्वेस्टेन जो कहीली से ही सेम प्रोसेस लगे कि पूनी देखीबा से ही फॉर्मूला यू जोओ तो भग ओ फॉर्मूला dx बाइ x2 प्लस x2 ताहले आमें इज़िली इंटिग्रेट करी पादेबा ठीक हची एठी पुनी काहा कू t ने ब ताहले 10 x इकलू t ठीक हची तम्मू से ही स्टेब छाड़ूची तम्में निज़े करदाब एवे देखा ताहले आमें कुणना सिख्षी ले एई दीटा टाइप ताहले सिख्षी गले आमें जोदी एवे भाविन्य जोदी एई फॉर्म है थीबा सपोज आमारा क्वेस्चेन आची dx बाइ 3 प्लस 2 को स्क्वेर एक्स dx बाइ 3 प्लस 2 को स्क्वेर एक्स ताहले देखा मुग अल्ली तम्मुक कुण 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 सिख्षी भी केमिती तम्में डिनोमेरेटरे अल्ली 10 आणिब आ उपरे 6 स्क्वेर केमिती आणिब सेटा सिख्षी तो तम्मुक कुण कुण को इतली किछी भाविबाद और काने जोस्ट अनली कॉण करीबा गोटे को स्क्वेर डिभाइड कर दबा गोटे को स्क्वेर मॉल्टिप्लाइ कर दबा बाकी किछी भाविबाद और काने तो देखा एठी जोदी आमें गोटे को स्क्वेर डिभाइड कर दबा ताहले कोण होबा देख्किवा 3 plus 2 cos square x divided by कोण कोली गोटे cos square x ताहले गोटे cos square x पुनी कोण कोरी बा multiply ठीको छे तो केते आसीवा देखो ये रहिला dx divided by this is 3 3 divided by cos square x that is 3 sex square x plus cos square by cos square कोण होबा cancel ही की only 2 रही बा ताहले आगोटे जों पाहरे cos square थिला ताको आमें उपरे नही की कण लेखी बा sex square x तमें इटा जानी चो आमको डिनोमेनेटर रे जों कण दरकार थिला only 10 दरकार थिला बट डिनोमेनेटर रे कण ओछी sex square numerator कणण दरकार थिला 6² x से तो अच्छी तार कीछी प्रोब्लेम नाई बट आम डिनोमेनेटर प्रोब्लेम एबे भी अच्छी प्रोब्लेम कणण एठी 6² x अच्छी आमकु दरकार कणण थिला 10² x पूनी कणण करीबा एगेन फर्मूला यूज करीबा को फर्मूला 6² थिटा इकल टू 1 प्लस 10² थिटा तो चलो यूज करदा भाई ठी तो देखाओ ये रहिला 6² x dx divided by 3 into in place of 6² x मुँ केते लेखी देवी 1 प्लस 10² x प्लस केते है ठीला ताहले केते है भाई ये ये ताहले आम रही जी भाई एठी रहिला 6² x dx divided by ये केते है भाई ये केते है भाई this is 3 plus 310² x plus 2 3 plus 310² x plus 2 तो ये डेखा ताहले ये केते है गोला this is 6² x dx आव ये रही गोला आमार 310² x plus 3 plus 2 is 5 तो देखा ताव पूनी से मिती आसी ही गोला जे मिती आमें फर्स्ट केसेन करी थिले देखी पारचो दिनोमिनेटर आमरो 10 स्क्वेर आशी है इची आवपरे कणा है सेक स्क्वेर पूनी एठी कणा करीवा सफ्ट इजुशन लेट पूनी कहा कुटी नावँ 10x इकल टी सो 10x इकल टी नेले पूनी कणा आशी इची है सेक स्क्वेर dx इकल टी ताले एए इंटी एशन कणा है जीवा दिस इज dt आव एठी केते है जीवा 3t2 प्लस 5 तापरे कणा करीवा तमें निजे जानी चो तमें निजे करी पारीवा एठी पूनी आमें 3 कमन आणी की पूनी एई फर्मूला यूज करीवा देन इंटी एशन इजिली है जीवा कॉन्सेप्ट सिखी अलती इंटाब वीडियो देखी देई चो ताइले तमें निजे चेस्टा करो देन मुझ सोलूशन भी अपलोड करीवी सोलूशन दो तमें एंसाल चेक करी पारीवा खीक हो ची